हमारा क्वेश्चन है, a particle is fired vertically upward from earth's surface and it goes up to a maximum height of 6400 kilometre. Find the initial speed of the particle. ठीक है, तो हमें यहाँ पे क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि अर्थ की सरफेस से एक पार्टिकल फायर करा गया, ठीक है, ये मान लो वो पार्टिकल है, उसको फायर करा गया विद इनिशियल वेलोसिटी सम मान लो यू, ठीक है, और वो कुछ हाइट तक जाता है और वो हाइट कितनी है, वो है sixty four hundred, sixty four hundred kilometre तक, इतनी ऊंचाई तक जाता है। तो हमें ये बताना है कि उसकी इनिशियल स्पीड क्या थी, यानी कि यू क्या था उसका। तो अगर वो देखो यहाँ पे इतने तक जाता है तो मतलब यहाँ पे आके उसकी वेलोसिटी ज़ीरो हो गई होगी, है ना। तो हाइट वो कितनी अटेन करता है, sixty four hundred kilometre. Sixty four hundred kilometre क्या होता है, रेडियस भी हमारा अर्थ का उतना ही होता है, है ना। यानी कि ये आर, आर ऊंचाई से जा, आर ऊंचाई तक जाता है अर्थ की सरफेस से, ठीक है। और इस पॉइंट पे पहुंच के उसकी वेलोसिटी कितनी होगी, ज़ीरो, ठीक है। अब मैं यहाँ पे एनर्जी कंजर्वेशन लगा सकता हूँ। एनर्जी कंजर्वेशन लगाऊंगा यानी कि initial energy is is equals to final energy. Initially देखो क्या था, हाफ एम यू स्क्वायर, ठीक है, half m u square minus G M small m upon r equals to final minus final क्या था, G M capital M multiply small m upon two r, ठीक है, क्योंकि सेंटर से इतना तो आर था, उसके बाद और आर ऊपर गया वो, तो यानी कि टू are. तो यहाँ से मैं क्या लिख सकता हूँ, अगर इसको मैं उधर ले जाऊँ तो ये क्या बन जाएगा मेरा, पहले तो हमारा मास मास सब कट गया, स्मॉल मासेस, उसके बाद क्या बचा है, u square by two equals to G capital M by r minus G capital M by two r, ठीक है। इस टू को इधर मल्टीप्लाई करने के लिए ले जाओ तो you square बचा और ये हो गया two G M by r minus G M by r. तो यहाँ से you square की वैल्यू कितनी आई मेरी, ये आ गई जी एम बाय are. तो बस यहाँ पे अगर मैं वैल्यूज पुट कर दूँ तो six point six seven, six point six seven into ten raise to power minus eleven multiplied six into ten raise to power twenty four upon sixty four hundred, ठीक है। तो ये स्क्वायर में आएगा, इसका जो भी आंसर आएगा उसको अंडर रूट करने के बाद हमारा जो आंसर आएगा यानी कि इनिशियल जो स्पीड होएगी जिससे वो पार्टिकल फेंका था वो क्या आएगी हमारी seven point nine into ten raise to power three kilometre per second, ठीक है। यूनिट्स पे ध्यान देना, हमारा आंसर किस में आएगा, किलोमीटर पर सेकेंड में, ठीक है।
इससे आसान सॉल्यूशन और कहीं नहीं।